हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। तो दोस्तों बात करूंगा LIC ने BUY किया STACK इस railway penny stock में होगा फ्यूचर का मल्टीबैगर स्टॉक। देख लेते हैं मैं किस रेलवे पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ, राइट। और देख लेते हैं कि किस वैल्यूएशन में स्टॉक करेंटली हमें मिल रहा है। और आपको याद होना चाहिए ये रेलवे पेनी स्टॉक आपको मैंने खुद बोला है कि ये मल्टी बैगर पेनी स्टॉक बन सकता है, राइट। और अगर मैंने बोला है तो ब्लाइंडली फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप खुद की रिसर्च में इसमें ऐड करके आप एनालिसिस कर सकते हैं, राइट। और जो भी आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र होगा उससे सलाह लेना ना भूलना। और दोस्तों रिक्वेस्ट करूँगा इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम और साथ में व्हाट्सएप ग्रुप में। और साथ में अगर आप शेयर करते हो और साथ में मुझे आप टैग करते हो या मुझे आप इंस्टाग्राम में डीएम करते हो, वो स्क्रीनशॉट वी आर स्टॉक करके मेरी आईडी होगी, तो डेफिनेटली संडे को एक सेशन होने वाला है जूम में या फिर किसी भी एक प्राइवेट प्लेटफॉर्म में, जो मैं आपको बतला दूंगा, राइट, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो डेफिनेटली वीडियो को शेयर कर दो अभी के अभी। तो अब बात करते हैं मैं किस रेलवे पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ जिसमें LIC ने एक्वायर किया है इस स्टॉक को, तो देख लेते हैं। तो दोस्तों मैं जिस रेलवे पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ उसका नाम रेल विकास निगम लिमिटेड है। जी हाँ, rvnl उसको बोला जाता है, ठीक है। तो मैं आपको स्टॉक का पहले चार्ट दिखाता हूँ, साथ में दिखाता हूँ कि इसकी लेटेस्ट न्यूज़ क्या चल रही है।
तो दोस्तों देख सकते हो मैंने rvnl का चार्ट खोला हुआ है और दोस्तों आज स्टॉक आपका ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स परसेंट के करीब ऊपर था। जैसे आपको पता है हमारी निफ्टी ने आज रिकवरी करी ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के आसपास और दोस्तों ये स्टॉक भी रिकवर किया है नीचे के लेवल से। जैसे आपको याद होगा जब खबर आई थी कि rvnl का ofs आ रहा है तो ऑलमोस्ट दस परसेंट के आसपास स्टॉक टूट गया था, ठीक है। देख सकते हो चार्ट में स्टॉक ने छब्बीस रुपये के आसपास, सत्ताईस रुपये के आसपास सपोर्ट लेके दोबारा ऊपर जा रहा है। और दोस्तों कल रात की एक, एक और खबर है जिस वजह से स्टॉक आज आपका पाँच से छः परसेंट के आसपास ऊपर खड़ा हो गया। दोस्तों खबर क्या है, बहुत सिंपल सी खबर है जैसे मैंने आपको बतलाया, ठीक है। आप देख सकते हो दोस्तों पहली खबर तो आपको पता थी कि ये जब आया था गवर्नमेंट पंद्रह परसेंट के आसपास सेल करेगा स्टेक, तो स्टॉक का जो आ, आप बोल सकते हो ऑफर प्राइस था या फ्लोर प्राइस था वो सत्ताईस रुपये पचास पैसे के आसपास था और उस समय स्टॉक तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, तो सेम प्राइस में आके स्टॉक आ गया, गिर गया, राइट। और कल रात की खबर है LIC, ठीक है, acquires eight point seven two percent stake in rail Vikas Nigam. तो काफ़ी ताज़ा खबर है, इस वजह से स्टॉक में आपको एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल रही है। तो पंद्रह में से आप बोल सकते हो कि सिक्सटी परसेंट के आसपास स्टेक तो LIC ने BUY कर लिया, ठीक है। बाकी अब जो बचा है बहुत जल्द वो भी रिवील हो जाएगा कि कौन BUY करने वाला है या करेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो ofs के थ्रू उन्होंने BUY किया है, राइट। तो बहुत पॉजिटिव खबर है स्टॉक के लिए भाई। अगर इतनी बड़ी कंपनी या इतनी बड़ी आप बोल सकते हो LIC इतनी बड़ी एक गवर्नमेंट ऑन एक बोल सकते हो गवर्नमेंट ऑन इंश्योरेंस कंपनी है। अगर ये इसमें STACK BUY करे तो डेफिनेटली भाई आपको भी देखना चाहिए, राइट। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे आपको देखने को मिल सकता है 18 करोड़ क्वांटिटी या 18 करोड़ शेयर्स LIC ने BUY करे, एक्वायर किए। तो डेफिनेटली भाई बहुत पॉजिटिव खबर है स्टॉक के लिए। तो अगर आप बात करते हो किस प्राइस में BUY किया तो सत्ताईस रुपये पचास पैसे के आसपास का फ्लोर प्राइस था। तो यहीं आपने बोल सकते हो कि सत्ताईस पचास, सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास स्टॉक को BUY किया होगा। तो आपको अगर मौका मिलता है स्टॉक को BUY करने का तो आप इस स्टॉक को BUY करके चल सकते हो, क्योंकि आपको याद होगा ये स्टॉक आपको मैंने तीस रुपये के लेवल्स में BUY बोला था और स्टॉक उसके बाद नीचे भी आया और आज मैंने खुद स्टॉक में BUY किया है, ठीक है। आज मैंने सत्ताईस अट्ठाईस रुपये के आसपास स्टॉक को BUY किया है, थोड़ी और क्वांटिटी BUY करी जब स्टॉक नीचे गिरा था। और मुझे लगता है पर्सनली अगर स्टॉक आपको पच्चीस रुपये के लेवल्स में मिलता है तो एक जैकपॉट साबित हो सकता है। अगर मार्केट थोड़ी यहाँ से पॉजिटिव ऊपर की तरफ जाती है तो डेफिनेटली वो प्राइस तो नहीं आएगा, लेकिन हाँ अगर मार्केट में थोड़ी करेक्शन देखने को मिलती है निफ्टी में तो डेफिनेटली ये प्राइस भी आपका आ जाएगा। तो ध्यान में रखना, अगर आपको पच्चीस रुपये कभी भी rvnl share मिलता है तो भाई लॉन्ग टर्म के लिए ये एक multibagger penny share बन सकता है जो आपको एक मल्टीबैगर रिटर्न देके जाएगा। तो देख लेते हैं हॉट स्टॉक्स में क्या अभी ताज़ा खबर चल रही है, राइट। तो देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं रीज़न बता देता हूँ कि ये rvnl share मुझे क्यों पसंद आया था। दोस्तों आपको याद होगा जब भी मैं कोई स्टॉक BUY करता हूँ तो मैं उसमें दो चीज़ें देखता हूँ, एक उसके फंडामेंटल एनालिसिस, साथ में टेक्निकल। तो टेक्निकल एनालिसिस में इसने एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट दिया था, ठीक है, एक you pattern का फॉर्मेशन इसने किया है और हमने इसको you pattern के आसपास ही BUY किया है, जो बोल सकते हो सत्ताईस से तीस रुपये के लेवल्स में निकल के आता है। तो इस वजह से स्टॉक को हमने लॉन्ग टर्म के लिए BUY किया है और हमारा जो स्टॉप लॉस है स्टॉक में वो बीस रुपये के आसपास का है। हम स्टॉक को तीस रुपये के आसपास BUY करेंगे, अट्ठाईस रुपये अभी चल रहा है, आप BUY करके चल सकते हो। लेकिन भाई आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लेना, राइट, क्योंकि स्टॉक मार्केट में आप किसी को भी ब्लाइंडली फॉलो मत करना। और स्टॉप लॉस लगाएंगे हम बीस रुपये के नीचे और मनी मैनेजमेंट को ध्यान रखते हुए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर बात करते हैं आज के स्टॉक के कामकाज की कि आज का स्टॉक में कैसा कामकाज हुआ है, तो दोस्तों करोड़ों क्वांटिटी आज ट्रेड की गई है और करोड़ों में से थर्टी थ्री परसेंट के आसपास क्वांटिटी लोग घर लेके गए, मतलब करोड़ों का माल रोजाना लोग घर लेके जा रहे हैं। तो आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने एन एस सी पे डेटा खोल रहा हुआ है रेल विकास निगम लिमिटेड का, और आपको डेट दिख जाएगी ऊपर छब्बीस मार्च के आसपास, ठीक है। दोस्तों देख सकते हो जो क्लोजिंग प्राइस है उनतीस तीस के आसपास है और जो लो था आज का अट्ठाईस बीस के आसपास था और जो प्रीवियस क्लोज था सत्ताईस रुपये सत्तर पैसे के आसपास था। ओपन ही आज इसका गैप अप ओपनिंग हुई थी, जैसे आपको पता है खबर काफ़ी पॉजिटिव, पॉजिटिव थी, इसलिए आज ये गैप अप ओपनिंग हुआ था। अगर बात करते कंपनी के आज के कामकाज की, दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो one point eight three crore quantity trade, trade की गई है आज। उसमें से अट्ठावन लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए। ऑलमोस्ट जो निकल के आता है नंबर फिगर निकल के आता है ऑलमोस्ट बत्तीस परसेंट के आसपास निकल के आता है। तो दोस्तों डेफिनेटली भाई अगर इतनी बड़े अमाउंट ऑफ क्वांटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं तो दोस्तों डेफिनेटली स्टॉक में कुछ अच्छा फ्यूचर में हो सकता है, इसलिए लेके जा रहे होंगे। और जैसे दोस्तों आपको पता है LIC ने इन्वेस्टमेंट करी है इसमें, तो भाई डेफिनेटली अगर LIC इन्वेस्टमेंट कर रहा है इस स्टॉक में तो डेफिनेटली भाई एक अच्छी खबर निकल के आती है। तो भाई अगर ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको भी थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करके भूल जाना चाहिए तीन से पाँच सालों के लिए, ठीक है भाई। तो दोस्तों जैसे आपको पता है रेल विकास निगम के बारे में, ठीक है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है, ब्रिजेस बनाती है, ठीक है, वर्कशॉप्स का बनाती है, और जो ब्रिजेस होती है और जो बोलते हैं ट्रेन लाइंस होती है उनको बिछाने में काम करती है। अगर बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल, तो कंपनी फंडामेंटली काफ़ी साउंड कंपनी है, काफ़ी बढ़िया कंपनी है। मार्केट कैप सत्तावन सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और दोस्तों डिविडेंड यील्ड काफ़ी बढ़िया है, ऑलमोस्ट फोर परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड दे रही है हर हर साल कंपनी, ठीक है। कंपनी में दोस्तों आप देख सकते हो बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है, क्योंकि बुक्स में इसके पास पचहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास का प्रोजेक्ट्स पड़े हुए हैं, ठीक है। और कंपनी लगातार आपको डिविडेंड दे रही है। अगर बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस, दोस्तों देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने एक अच्छे खासे प्रॉफिट दिए हैं बुक्स में, सैंतीस सौ करोड़ का प्रॉफिट था दिसंबर क्वार्टर में, ठीक है। और अगर प्रॉफिट की बात करते हैं नेट इनकम की, तो दोस्तों देख सकते हो जो नेट इनकम था दिसंबर क्वार्टर में वो दो सौ इक्यासी करोड़ के आसपास था। तो दोस्तों दो सौ इक्यासी करोड़ का दिसंबर में प्रॉफिट दिया था, उससे पहले एक सौ अट्ठासी करोड़ का प्रॉफिट बुक्स में दिया था। दोस्तों देख सकते हो कंपनी लगातार एक प्रॉफिटेबल कंपनी है, राइट। जब से ओ एफ एस आया स्टॉक आपका थोड़ा डाउन गया था, राइट, लेकिन दोबारा से स्टॉक रिकवर कर रहा है। जैसे मैंने आपको बोला था भाई ये स्टॉक रिकवर कर जाएगा, क्योंकि ओ एफ एस तो आपको पता है कोई ना कोई स्टॉक को डेफिनेटली BUY करेगा। और खबरें धीरे धीरे करके आउट होने होने लगी है कि भैया LIC ने स्टॉक को BUY कर लिया, अक्वायर कर लिया स्टेक। और मेरे हिसाब से एक बड़े बड़े जो आपको पता है एफ I I और डी I I definitely इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो अब देखते हैं दो या तीन दिन के अंदर वो भी रिजल्ट आउट हो जाएगा कि किसने और किसने इसमें इन्वेस्टमेंट करी है। LIC का तो आउट हो चुका है डेफिनेटली। अब जो आ, बाकी परसेंटेज बचा है, मतलब सेवन परसेंट के आसपास अभी बचा हुआ है, पंद्रह परसेंट बेचा है ना, तो सेवन परसेंट अभी बचा हुआ है। तो डेफिनेटली सेवन परसेंट में मुझे लगता है ज़्यादातर जो भी BUY करा होगा वो करा होगा आपके बड़े निवेशक ने, जैसे आपका एफ I I है और डी आई आई है। तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो, डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हो। आज का रेलवे पेनी स्टॉक कल का multibagger future multibagger penny stock बन सकता है। LIC ने BUY किया स्टेक, यही आपके साथ न्यूज़ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ आपको न्यूज़ अपडेट मिल गया होगा स्टॉक के रिगार्डिंग। अगर आपको कुछ अच्छा लगा है तो make sure like share subscribe करना ना भूलना। और साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टा में फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and money management, right.